नमस्कार, Competition Community के एमसीक्यू सीरीज में मैं पुखराज करता हूं आप सभी का स्वागत। तो बहुत लंबे समय से बहुत सारे छात्रों का रिक्वेस्ट आ रहा था कि सर CGPSC प्री के लिए खासकर क्या करिए, तो सब्जेक्ट वाइज एमसीक्यूज का एक सीरीज लेकर आइए। ठीक, और हमें भी यही लगता था कि तैयारी को बेहतर बनाने के लिए या तैयारी की बेहतर आकलन करने के लिए सबसे बेहतरीन अगर कोई साधन हो सकता है तो हो सकता है क्या, एमसीक्यूज। तो इसी क्रम में हम लोग सब्जेक्ट वाइज एमसीक्यूज का एक सीरीज ला रहे हैं जिसमें CGPSC प्री के दृष्टिकोण से जो महत्वपूर्ण सब्जेक्ट्स हैं उनमें से भी छांट कर निकाले गए कुछ इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज को हम आप सभी के साथ करेंगे डिस्कस। अब इस डिस्कशन में बेसिकली हमारे ऑब्जेक्टिव्स क्या रहेंगे, तो पहला ऑब्जेक्टिव रहेगा कि आप सभी का एक तो प्रैक्टिस हो जाए और हो सके तो आप लोगों को कुछ अगर नई जानकारी भी हम दे पाएं तो और भी बहुत बेहतर रहेगा। वैसे तो बहुत सारी नई जानकारी मुझे लगता है आप लोगों को जो फ्री हमारा क्रैश कोर्स था लाइव उसके माध्यम से मिल ही चुकी होगी, बट फिर भी हम और कोशिश करेंगे कि और बेहतर जानकारी और बेहतर डिलीवरी जो है वो हम आपको दे सकें। ठीक, अब मैं आ जाता हूं अपने सब्जेक्ट पे। तो मेरा सब्जेक्ट है क्या, छत्तीसगढ़ सामान्य अध्ययन, और इस सब्जेक्ट से मैं आपके लिए पांच वीडियोस लेके आऊंगा एमसीक्यूज के। ठीक, पांच में से पहला वीडियो है और इस वीडियो में छत्तीसगढ़ में हम संभागों के परिचय में से कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को देखने वाले हैं। आगे जब हम क्वेश्चंस को देखेंगे तो आप लोग ये पाएंगे कि मैंने सभी प्रकार के क्वेश्चंस को मिक्स करके रखा है। कुछ एकदम वन लाइनर फैक्चुअल क्वेश्चंस हैं, तो कुछ स्टेटमेंट वाले हैं, कुछ मैच दी फॉलोइंग्स हैं। क्लियर? तो इस प्रकार के सभी प्रश्न हमको मिलेंगे, लेकिन सबको मिक्स करके रखा है, तो कहीं पर आसान प्रश्न है, कहीं पर कठिन प्रश्न है। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं एक एक करके प्रश्नों को। तो सबसे पहला प्रश्न है, देखिए, मिरतुर के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? ठीक है, सबसे पहले मैं आपको बताता हूं मिरतुर के बारे में, आप लोग समझते जाइएगा। ये जो मैप है आप देख पा रहे हो कौन सा मैप है, तो ये बस्तर संभाग का मैप है। अब बस्तर संभाग में आपको याद होगा ये कांकेर जिला था, ये कोंडागांव था, ये बस्तर था, ये सुकमा, ये दंतेवाड़ा, नारायणपुर और ये एक जिला नाम है क्या, बीजापुर। बीजापुर छत्तीसगढ़ का सबसे पश्चिमी जिला भी था, आपको यह भी याद होगा। ठीक है, तो ये बीजापुर को मैं थोड़ा सा आउटलाइन कर देता हूं ताकि इसके ऊपर हम डिस्कस कर सकें। ठीक, तो ये कौन सा जिला है, तो ये जिला है बीजापुर। अब इस बीजापुर जिले में ना एक तहसील है, तहसील का नाम क्या है? तो नाम है भैरमगढ़। क्या नाम है तहसील का? भैरमगढ़। तो जिला कौन सा है? मैंने बताया जिला है बीजापुर, और बीजापुर जिले में एक तहसील है, नाम है क्या? भैरमगढ़। और भैरमगढ़ तहसील में स्थित है क्या? मिरतुर। तो एक जगह है मिरतुर। क्या नाम है जगह का? मिरतुर। यहां पर हुआ क्या? डॉक्टर राम विजय शर्मा जी। तो डॉक्टर राम विजय शर्मा जी जो बेसिकली उस समय तहसीलदार भी थे, कहाँ के? तो भैरमगढ़ तहसील के ही। तो इन्होंने खोज की छत्तीसगढ़ के फर्स्ट या प्रथम ब्रह्मा मंदिर की। तो अभी तक हमने देखा था, छत्तीसगढ़ की पढ़ाई की थी, आपने बुक्स में भी पढ़ा होगा बहुत, कहीं पर भी छत्तीसगढ़ में आप ब्रह्मा जी का मंदिर नहीं देखते हो। क्लियर? तो इन्होंने डॉक्टर राम विजय शर्मा जी ने मिरतुर में खोजा है छत्तीसगढ़ का पहला ब्रह्मा जी का मंदिर। ठीक है, तो मैंने क्या बताया, मिरतुर कहाँ है? तो बस्तर संभाग में जिला है बीजापुर में, तहसील है भैरमगढ़ में, जगह है क्या? मिरतुर। फिर मैंने आपको क्या बताया, इस मिरतुर में खोजकर्ता कौन है? डॉक्टर राम विजय शर्मा जी। और शर्मा जी ने क्या ढूंढा है? तो छत्तीसगढ़ का प्रथम ब्रह्मा मंदिर ढूंढा है उन्होंने। ठीक है, चलिए अब क्वेश्चन पर आते हैं। हमको बताना है कौन सा कथन सत्य है। तो जब भी इस प्रकार के प्रश्नों को आप देखें या ऐसे क्वेश्चंस को आप सॉल्व करेंगे ना, तो दिमाग में थोड़ा सा पहले से माइंडसेट बना लेंगे कि आपको सही पहचानना है कि गलत पहचानना है। ठीक है, अब एक एक करके स्टेटमेंट्स को पढ़ते चलते हैं। देखिए, पहला स्टेटमेंट है, यह बीजापुर जिले में स्थित है। तो मैंने आपको क्या बताया था, तहसील भैरमगढ़, जिला बीजापुर। तो यहां से यह स्टेटमेंट सही आ गया। यहां पर राज्य का एकमात्र ब्रह्मा मंदिर है। देखिए, अभी के हिसाब से तो एकमात्र ही है, तो आज के लिए तो ये स्टेटमेंट सही है। हो सकता है आने वाले वर्षों में और भी मंदिर निकल जाएं तो यह राज्य का एकमात्र ब्रह्मा मंदिर न रहे, लेकिन आज के लिए तो सही है। तो पहला स्टेटमेंट सही है, यह बीजापुर जिले में। सेकंड स्टेटमेंट सही है, राज्य का एकमात्र ब्रह्मा मंदिर है। तीसरा स्टेटमेंट, यहां पर मां दंतेश्वरी का मंदिर है। तो मैं आपको बता दूं यहां पर कौन सा मंदिर देखा है हमने, ब्रह्मा जी का मंदिर देखा है, दंतेश्वरी माता का मंदिर तो नहीं देखा है। मतलब ये जो थर्ड स्टेटमेंट है ये क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। ठीक भाई, अगला, यह दंतेवाड़ा जिला में स्थित है। तो बहुत सारे सोर्सेज में आप पढ़ोगे कि यह दंतेवाड़ा जिले में है, लेकिन प्रैक्टिकली मैंने बताया है कौन से तहसील में। तो जब भैरमगढ़ तहसील है तो आप स्वयं मुझे बता दो कि जिला कौन सा होगा, तो जिला तो बीजापुर ही होगा। तो उस कंडीशन में क्या होगा, ये जो दंतेवाड़ा वाला स्टेटमेंट है वो भी गलत।
ठीक है, तो हमने निकाल लिया दो स्टेटमेंट सही हैं, दो गलत हैं। वापस से क्वेश्चन को पढ़ें तो पता चलता है क्या हमें बताना है कौन सा सत्य है। तो सत्य क्या था? स्टेटमेंट एक और स्टेटमेंट दो, ये दोनों सत्य हैं। अब ऑप्शंस को देखिए, ऑप्शन ए क्या बोलता है, एक और तीन सत्य है बोलता है, तो ये तो पॉसिबल नहीं है यार, हम देख रहे हैं एक और दो आना चाहिए। फिर बी क्या बोलता है, दो और चार, तो दो और चार भी सत्य नहीं है। सी देखिए कहता है एक और दो, और हमने भी एक और दो ही निकाला है, इसलिए ऑप्शन सी जो है वो होगा हमारे इस पहले क्वेश्चन का सही आंसर। क्लियर? तो आई होप एक्सप्लेनेशन को आप अच्छे से समझ गए होंगे। तो देखिए जैसा मैं एक्सप्लेन कर रहा हूं ना, क्वेश्चन को सॉल्व करने का तरीका भी वही है। थोड़ा सा आप लोग आसानी से क्वेश्चन को पढ़ें एक बार और हड़बड़ाएं ना, और उसको उसके बाद सॉल्व करिए। देखिए पीएससी प्री की बात करूं तो दो घंटे का पेपर मतलब 120 मिनट का पेपर होगा और इसमें 100 क्वेश्चन रहेंगे जीएस के। अब देखो जीएस के क्वेश्चन में कुछ सॉल्व तो एक करना नहीं होता है कि चलो मैथ्स जैसा कुछ सॉल्व करना है तो टाइम लग जाएगा। जीएस का क्वेश्चन तो ऐसा होता है कि एक बार आपने अच्छे से पढ़ा, समझ में आया तो बनेगा, समझ में नहीं आया तो फिर मुश्किल वाली बात है। तो यहां पर आप हड़बड़ाएंगे नहीं, आप मेरे हिसाब से क्या करेंगे, क्वेश्चन को पहली बार आराम से अच्छे से पढ़ेंगे और पढ़ने के बाद अगर आपको लगता है इसका आंसर तो मैं जबरदस्त जानता हूं करके, तो एक बार और पढ़ लेना, कहीं ओवर कॉन्फिडेंस में भूल ना कर बैठो। तो क्वेश्चन को दो बार अच्छे से पढ़ना और उसके बाद ही ऑप्शंस की ओर भागना, हड़बड़ा मत जाना देखते ही अरे ये मिरतुर वाला क्वेश्चन ये तो मैं किया हूं और मैं किया हूं चक्कर में साए साए लगा दिए, पता चला गलत लगा दिए। तो ऐसा हड़बड़ी नहीं करना है, ठीक। चलिए, तो ये मिरतुर जो है ब्रह्मा जी के मंदिर का एक फोटो है, मैंने निकाल के रखा था कि आप लोग को मैं दिखा सकूं। तो आप देखोगे तो यहाँ पर तहसील जो है वो भैरमगढ़ लिखा है, ग्राम जो है वो मिरतुर लिखा है, यहाँ पर ये भाग रहा है ब्रह्मा जी का मंदिर लिखा हुआ है। क्लियर? गूगल सर्च करोगे तो ये फोटो आपको आसानी से मिल जाएगी। चलिए आगे बढ़ जाते हैं, सही मिलान करना है। देखो मैं धीरे धीरे बता रहा हूं, आराम से बता रहा हूं, इसलिए ताकि आप लोग बेहतर तरीके से समझ सको। क्वेश्चंस के साथ साथ उसको बनाने का तरीका जो है ना उसको भी ध्यान देना कि किस प्रकार से आप एलिमिनेट करते हो, किस प्रकार से सही आंसर्स को निकाल सकते हो। ठीक, अब जलप्रपात देखिए कितने जलप्रपात लिखे हैं यहाँ पर, तो एक लिखा है झोजा, दूसरा लिखा है गोविंद कुंज, फिर है क्या नोगो बागा और उसके बाद है मुत्ते खड़का। ठीक, आपको याद होगा जब हम लोग फ्री लाइव क्रैश कोर्स वाला प्रोग्राम चला रहे थे तो वहां पर मैं जब छत्तीसगढ़ का भूगोल आपको पढ़ा रहा था या छत्तीसगढ़ की ज्योग्राफी, तो उसमें अपवाह तंत्र या ड्रेनेज सिस्टम के मैंने दो वीडियो बनाए थे। तो सेकेंड वीडियो में मैंने बहुत सारे जलप्रपातों की चर्चा आप लोगों से की थी।
ठीक, नहीं याद है तो फिर से बता देता हूं। पहला जलप्रपात क्या लिखा है? झोझा। तो आपको याद होगा ये जो हमारा बिलासपुर संभाग है, अब बिलासपुर संभाग में एक नया जिला बना है, नाम है क्या? गौरेला पेंड्रा मरवाही। तो मैंने आपको बताया था कि गौरेला पेंड्रा मरवाही में एक जलप्रपात है, नाम है क्या? झोझा। अब देखो छत्तीसगढ़ में ना जब जलप्रपातों को पढ़ने आप जाओगे, दो चीजों को याद रखना, एक तो क्या जलप्रपात और दूसरा परियोजना। तो बहुत सारी स्थानीय सरिताओं या लोकल स्ट्रीम्स पर भी जलप्रपात और परियोजनाएं बनती हैं या बनाई गई हैं, परियोजना बनाई गई है, जलप्रपात बनते हैं। ठीक, तो ध्यान रखना बहुत सारे लोकल स्ट्रीम्स या स्थानीय सरिताओं पर है जिनके नाम नहीं मिलेंगे। तो जिनके सिर्फ जलप्रपात या परियोजना के नाम हैं, उनके साथ सरिता या स्ट्रीम का नाम नहीं है, तो परेशान मत होना, क्योंकि आप गवर्नमेंट के वेबसाइट पे भी जाके देखोगे ना तो वहां पर लोकल शब्द या स्थानीय शब्द का इस्तेमाल हो जाता है उनके नाम के सामने। ठीक, तो जैसे कि ये जलप्रपात है, नाम है क्या? झोझा। अब इसके नाम के पीछे जाओगे कि कौन सी नदी या कौन सी सरिता पर है तो प्रॉपरली नहीं मिलेगा। अब उस जलप्रपात में जाकर देखोगे तो हो सकता है गांव वाले बता दे फलाना नदी पर है, हो सकता है बताएं कि सिंधु नदी पर है। वहां पे हो सकता है कि किसी नदी को क्या बोल देते होंगे, स्थानीय भाषा में सिंधु बोल देते होंगे या स्थानीय लोग सिंधु बोल देते होंगे। ठीक, तो ऐसा हो सकता है, तो टेंशन मत लेना ना, ये पूछेगा स्थानीय का नाम और आपको जानने की भी जरूरत नहीं है। सिंधु सिर्फ एग्जाम्पल के लिए दिया हूं ना, ऐसा मत बोलना सर सिंधु नदी का अपवाद तंत्र तो आकाश सर हम लोग को पढ़ा रहे हैं, वो तो कश्मीर में है सर, कहाँ आप छत्तीसगढ़ में ले आए करके। ठीक, तो सिर्फ एग्जाम्पल के लिए बता रहा था। बहुत सारे जलप्रपात परियोजना स्थानीय सरिताओं या लोकल स्ट्रीम्स पर हैं जिनके नाम नहीं मिलेंगे, नहीं मिलेंगे तो परेशान मत होना, जितने हैं जैसे हैं याद कर लेना। तो मैंने क्या बताया, गौरेला पेंड्रा मरवाही यहाँ पर एक जलप्रपात है, नाम है क्या? झोझा। तो झोझा जो है ना उसको हम गौरेला पेंड्रा मरवाही के साथ मैच कर सकते हैं। तो पहला ए टू एक पेयर बन गया। अगला क्या है? गोविंद कुंज। अब देखो ये जो गौरेला पेंड्रा मरवाही है ना, इसके ईस्ट की तरफ एक जिला है, नाम है क्या? तो कोरबा। अब ये जो कोरबा है ना, आपको पता है यहां से एक नदी बहती थी, नाम क्या? हसदेव। अब जब हसदेव नदी के बारे में हम चर्चा कर रहे थे अपनी पिछली क्लासेस में, तो हमने इसकी बहुत सारी सहायक नदियों को देखा था, याद आ गया होगा आप लोग को, गुज कैट करके बताया था। अगर आपने मेरी पिछली क्लास को अटेंड किया है तो मुझे गुज कैट बताइए कौन कौन सी सहायक नदियां थी। ठीक, इसमें से एक नदी थी, नाम था क्या?
चोरनई नदी। कौन सी नदी? चोरनई। और मैंने आपको बताया था इस कोरबा जिले में इस चोरनई नदी के ऊपर एक गांव है, नाम है क्या? देवपहरी। और इस देवपहरी गांव में एक जलप्रपात है, नाम है क्या? गोविंद कुंज जलप्रपात। अब देखो फिर से बता रहा हूं ना, समझना अच्छे से, कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। जिला है कोरबा, हसदेव नदी की सहायक चोरनई नदी पर, हसदेव पर नहीं, चोरनई नदी पर देवपहरी गांव में एक जलप्रपात है, नाम है क्या? गोविंद कुंज जलप्रपात। देखो ये जो जलप्रपात है ना, चूंकि देवपहरी ग्राम में है इसलिए इसको देवपहरी जलप्रपात भी बोल देते हैं और इसको गोविंद कुंज जलप्रपात भी बोलते हैं। तो गोविंद कुंज को हम मिला सकते हैं कोरबा से। तो ए टू के बाद क्या बन गया? बी फोर। ठीक है। नोगोबागा, नोगोबागा के संबंध में आपको बता दूं, छत्तीसगढ़ का दक्षिणतम संभाग जो है बस्तर संभाग, और बस्तर संभाग में एक जिला है नारायणपुर, वहां पर है नोगोबागा जलप्रपात। ठीक है, नदी नहीं मिलेगी तो परेशान मत होना, नोगोबागा जलप्रपात कोंडागांव। अगला है सी थ्री। ठीक है, मुत्ते खड़का, मुत्ते खड़का जलप्रपात वैसे तो आसानी से समझ गए होंगे यार, डी के साथ वन ही बचा है तो डी के साथ वन तो आना ही चाहिए। फिर भी आपको मैं मुत्ते खड़का के चक्कर में बता दूं या इसके संदर्भ में बता दूं, चक्कर में क्या बता दूं यार, संदर्भ में बता दूं। मुत्ते खड़का जो जलप्रपात है ये असल में है कोंडागांव जिले में। कौन से जिले में है? कोंडागांव जिले में। जिस पर्वत के ऊपर है ना, तो उसको क्या बोलते हैं पता है? बोलते हैं कुएं मारी डोंगरी, कुएं मारी डोंगरी बोलते हैं। ठीक, तो झोझा हमने क्या देखा? गौरेला पेंड्रा मरवाही। गोविंद कुंज कहां पर देखा है? कोरबा। उसके बाद नोगोबागा देखा है नारायणपुर, और नारायणपुर के ईस्ट की तरफ एक जिला है कोंडागांव, जहां पर देखा है मुत्ते खड़का जलप्रपात। तो क्या पेयरिंग बन गई है हमारी? A two B four C three D one. चलिए अब क्या करते हैं, ऑप्शंस को देखते हैं। पहले डी से चालू करते हैं। तो ए टू तक तो ठीक है, लेकिन यहां पर बी वन आ गया है, ये गलत हो गया। सी में देखोगे तो ए टू ठीक है, फिर से बी वन आ गया है, ये गलत हो गया। बी ऑप्शन को देखो तो ए टू सही है, बी फोर आया है हमारा, ये भी सही है, सी थ्री आया है, ये भी सही है, और डी वन आया है, ये भी सही। तो पेयरिंग बिल्कुल सही बैठ रही है ऑप्शन नंबर बी में, इसलिए ऑप्शन बी जो है ये हमारे दूसरे प्रश्न का होने वाला है सही उत्तर। क्लियर? तो I hope आपको समझ में आ गया होगा ये हमारा सेकंड क्वेश्चन का एक्सप्लेनेशन भी।
ठीक है, अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। फिर से मैच दी फॉलोइंग टाइप का ही क्वेश्चन है। इसमें कुछ इंपॉर्टेंट पर्वत दिए हैं, उनको जिले के साथ मैच करना है। पहला पर्वत है कुलझारी। अब आपको याद होगा इसको हमने दो बार देखा था। एक तो जब हम राजनांदगांव जिले की पढ़ाई कर रहे थे तब भी देखा था, और एक अपवाह तंत्र में जब हम गोदावरी नदी का अपवाह तंत्र देख रहे थे उसमें एक नदी देखी थी, नदी का नाम था बाघ, तब भी मैंने आपको कुलझाड़ी पर्वत के बारे में बताया था। तो आपको ध्यान क्या रखना है, राजनांदगांव जिले में स्थित है ये कुलझाड़ी पर्वत। कौन से जिले में? राजनांदगांव जिले में। और यहां से एक नदी का उद्गम है बाघ नदी, और ये जो बाघ नदी है ये असल में गोदावरी अपवाह तंत्र का हिस्सा है। तो ध्यान रखना है कुलझाड़ी पर्वत कहां पर स्थित है? राजनांदगांव। अब अगला है बिजौरा। अब ये बिजौरा पर्वत जो है ना, ये आजकल बहुत ट्रेंडिंग है, सब लोग पूछते हैं कि कहाँ है कहाँ है करके, तो मैं आपको बताता हूँ। बिजौरा पर्वत को अगर जिले के हिसाब से बात करो तो ये कौन से जिले में है? कोरबा। छत्तीसगढ़ के किस प्राकृतिक भाग का हिस्सा है कहोगे तो याद रखना छुरी उदयपुर पर्वत का हिस्सा है। इसकी कितनी ऊंचाई है कहोगे तो 1013 मीटर, 10-13 मीटर ऊंचाई है किसकी? बिजौरा पर्वत की। ठीक है, तो ध्यान रखना ये हमारा क्या है? कोरबा जिला, और कोरबा जिले में स्थित है आपका कौन सा पर्वत? तो बिजौरा पर्वत। तो बिजौरा को आप जोड़ दो किसके साथ? कोरबा। अब पेयरिंग भी साथ में करते चलते हैं, तो ए जुड़ा है टू के साथ, बी जुड़ा है किसके साथ? थ्री के साथ। उसके बाद देखिए खुर्जा। अब याद करो, एक तो जब मैं जशपुर जिला पढ़ा रहा था तो भी आपको खुर्जा के बारे में बताया था, और जब महानदी का अपवाह तंत्र भी पढ़ा रहा था तब भी मैंने आपको इस खुर्जा पर्वत के बारे में बताया था। साथ ही मैंने क्या बताया था, यहां से एक नदी है जिसका उद्गम, नदी का नाम क्या है तो ईब नदी। याद आ रहा है कौन सी नदी? ईब। तो खुर्जा कहाँ है? जशपुर, ईब नदी। ठीक, तो ए टू हो गया, बी थ्री हो गया, सी और फोर। अब देखो डी वन तो आना ही आना है यार, बट फिर भी आप लोग को बता देता हूं मैं। पलमा, तो याद करो जब गौरेला पेंड्रा मरवाही पढ़ा रहा था तो मैंने बताया था इस जिले में एक पर्वत है, नाम है क्या तो पलमा, और इसकी ऊंचाई मैंने बताया था कितना, तो 1080, दस अस्सी मीटर, दस अस्सी मीटर। ठीक है, तो 1080 मीटर, दस अस्सी मीटर, एच डी वाला क्वालिटी याद आया, फोटो खींचना है एच डी क्वालिटी में, ऐसा आपको कोड बताया था मैंने। तो A two B three C four D one, चलिए डी से चालू करते हैं। तो ए टू तक तो ठीक है, लेकिन यहां पर बी वन आ जाता है, गलत। सी में देखो ए टू ठीक है, फिर बी के साथ क्या आ गया वन, तो गलत है, हमारे बी के साथ तो थ्री है भाई।
फिर बी देखो तो ए टू है, फिर क्या है बी फोर, यह भी गलत। ऑप्शन ए को देखो, ए टू सही है, बी के साथ थ्री सही है, सी के साथ फोर सही है, डी के साथ वन सही है। तो ऑप्शन ए जो है वो आपके तीसरे प्रश्न का होगा सही आंसर। तो I hope approach आप बहुत आसानी से बहुत अच्छे तरीके से समझ रहे होंगे। चौथा प्रश्न है, आते हैं देखिए क्या है, छुरा परसोली खनिज भंडार क्षेत्र संबंधित है। तो आप देखेंगे यहाँ पर चार ऑप्शन है, पहले में गैलेना है, दूसरे में अगेट है, तीसरे में एस्बेस्टस है, चौथे में क्या है, मैग्नीज है। एक एक करके सभी को देख लेते हैं। तो सबसे पहले बात करूं गैलेना की, तो छत्तीसगढ़ के बस्तर संभाग में ये एक जिला है, नाम है क्या, दंतेवाड़ा। अब दंतेवाड़ा जिला में दो भंडारण क्षेत्र है, एक है झीरका और दूसरा क्या है, तो है बीजाम। तो एक है झीरका, दूसरा बीजाम, और यहां से या ये किससे संबंधित है, तो ये गैलेना से संबंधित है। झीरका, बीजाम, गैलेना, कहां पर, दंतेवाड़ा। ठीक है, अगेट की बात करूं तो देखिए ये आपको अगर ध्यान हो तो हमारा रायपुर संभाग है, है कि नहीं। अब रायपुर संभाग में एक जिला है, नाम है क्या, धमतरी जिला। अब इस धमतरी जिला से या धमतरी जिला में कहूं, जगह का नाम है हर्राकोटी, यहां से प्राप्त होता है क्या, तो अगेट। ठीक, तो गैलेना झिरका बीजाम दंतेवाड़ा से और धमतरी जिला के हर्रा कोटी से क्या, गेट। ठीक है भाई, ये दोनों हो गया। तीसरा क्या है, एस्बेस्टस। तो सरगुजा संभाग में एक जिला है जो कि छत्तीसगढ़ का सबसे उत्तर की ओर वाला जिला है, नाम है इस जिले का क्या, तो बलरामपुर। ठीक है, और बलरामपुर में है एक जगह, नाम है क्या, औरेंगा। और इस औरेंगा से क्या मिलता है हमें, तो मिलता है एस्बेस्टस। क्या मिलता है, एस्बेस्टस। क्लियर। तो ये औरेंगा एस्बेस्टस बलरामपुर जिला। ठीक है, तो अभी तक क्या देखा है, गैलेना कहाँ से मिलता है, तो गैलेना हमने देखा है मिलता है ये झिरका बीजाम दंतेवाड़ा से, मतलब छुरा परसोली से तो नहीं मिलता, ये ऑप्शन हो गया गलत। हमको बताना है छुरा परसोली से कौन सा मिलता है करके। ठीक, अगेट, अगेट हमने देखा है हर्रा कोटी धमतरी। ठीक है भाई, यहाँ भी छुरा परसोली नहीं आया। एस्बेस्टस औरेंगा से मिल रहा है तो यहाँ भी छुरा परसोली नहीं आया। अब ऑप्शन तो आप समझ गए, जो बचा है वो आंसर होगा, फिर भी एक्सप्लेनेशन में बता देता हूं आपको मैं।
कि ये है हमारा गरियाबंद जिला, और गरियाबंद जिले में है एक भंडारण, नाम है क्या, छुरा परसोली, और ये संबंधित है मैग्नीज से, याद रखना। तो मैग्नीज का एकमात्र भंडारण है छत्तीसगढ़ के इस गरियाबंद जिले में, नाम है क्या, तो छुरा परसोली। क्या नाम है, छुरा परसोली, याद रखेंगे। क्लियर। तो चौथा जो प्रश्न है, छुरा परसोली खनिज भंडार क्षेत्र किससे संबंधित है, तो याद रखेंगे आप मैग्नीज से संबंधित है ये। ठीक है, तो यहां पर हमारा चौथा प्रश्न भी हो जाता है समाप्त। पांचवें प्रश्न पर आ जाते हैं, केदार। अब देखो जलाशय है और इसको जिलों के साथ मैच करना है। देखो मैंने मैच द फॉलोइंग के बहुत सारे प्रश्न रखे हैं, क्यों? क्योंकि एक प्रश्न में हम तीन चार फैक्ट्स को एक साथ डिस्कस कर सकते हैं। ठीक है, चलिए तो केदार, केदार डैम के बारे में मैं आपको बताता हूं। ये हमारा कौन सा जिला है, तो रायगढ़ जिला। अब इसके दक्षिण की ओर एक शहर था, नाम था क्या, सारंगढ़। और ये जो सारंगढ़ है ना, सारंग लिख दिया मैं, सारंगढ़, ठीक है ना। तो इस सारंगढ़ के नजदीक है एक डैम, नाम है क्या, तो केदार डैम, जो कि है किस पे, तो केदार नाला। ठीक है, डाउट हो C G W R D Chhattisgarh water resource department की वेबसाइट पर जाकर चेक कर लेना। तो सारंगढ़ जो है कहाँ पर है, तो रायगढ़ जिले में। यहाँ पर केदार डैम है, किस पर है, तो केदार नाला पर। तो केदार किससे जुड़ेगा, तो आप रायगढ़ जिले से। तो मैंने बताया रायगढ़ जिले में सारंगढ़ के नजदीक केदार डैम, केदार नाला पर। घोंघा, अब ये जो डैम है ना, इसको स्थानीय लोग वहां पर ना कोरी डैम भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं, कोरी डैम, घोंघा डैम। तो बिलासपुर जिले में आपको एक जगह पता है, नाम है क्या, नाम है कोटा। तो कोटा के ही नजदीक है ये कौन सा डैम, घोंघा डैम। तो इतना तो आप समझ गए कि जुड़ेगा किसके साथ, बिलासपुर के साथ, लेकिन थोड़ा सा डिटेल भी बता देता हूं आपको। तो घोंघा डैम जो है ना, बेसिकली वहां पर चार स्थानीय नदियां आकर जुड़ जाती हैं या उस डैम में मिल जाती हैं कहूं मैं, जिनमें से एक है क्या, घोंघा। अब इसकी नदियों का नाम अगर आप C G W R D में सर्च करोगे तो आपको मिलेगा एक शब्द लिखा हुआ लोकल या स्थानीय। तो एकदम ज़्यादा जानने का और टेंशन लेने का जरूरत नहीं है, घोंघा याद रख लो काफ़ी है। तो घोंघा नदी पर घोंघा डैम, ऐसा भी याद रख सकते हैं, स्थानीय भाषा में कोरी। मेरी बात पे विश्वास ना हो तो ये वेबसाइट आपके सामने है, जाके देखिएगा। ठीक है, चलिए तो मैंने क्या बताया, केदार रायगढ़ के साथ, तो ए को टू के साथ जोड़ दो, बी घोंघा किसके साथ, तो बिलासपुर, तो बी वन हो गया। ये बेहार खार लिखा गया है, असल में ना ये बेहरा खार है, बेहरा खार, बेहरा खार। वैसे तो आप समझ गए होंगे कि सी थ्री कबीरधाम ही आएगा। मैं आपको बता दूं, ये जो बेहरा खार डैम है ना, ये असल में बेहरा खार नाले पर है। यह जो बेहरा खार नाला है ना, असल में ये बंजर नदी का सहायक है। अब समझ जाओ यार, बंजर नदी का सहायक है मतलब ये नर्मदा बेसिन का हिस्सा है। बंजर और ताड़ा आपको याद है, दोनों कवर्धा से निकल के पश्चिम की ओर बहती थी, जाकर किसकी सहायक बनती थी, तो नर्मदा नदी की। क्लियर? तो हमने क्या देखा, केदार कहाँ पर है, तो रायगढ़ में है, घोंघा डैम जो है बिलासपुर में, और बेहरा खार जो है कहाँ पर है, तो कबीरधाम। तो देखिए ए जो है वो जुड़ा किसके साथ, टू के साथ, बी जुड़ा है वन के साथ और सी जुड़ा है थ्री के साथ। A two B one C three. चलो भाई A two B one C three, option D से चालू करें तो ए को किससे जोड़ दिया है, थ्री से, तो गलत हो गया। सी ऑप्शन को देखो, फिर से ए को थ्री के साथ जोड़ दिया है, गलत। ऑप्शन बी में आओ तो ए को टू के साथ जोड़ा है, सही है। फिर क्या बी को वन के साथ जोड़ा है, बिल्कुल जोड़ा है। क्या सी को थ्री के साथ जोड़ा है, तो बिल्कुल जोड़ा है। तो ऑप्शन नंबर बी होगा आपका सही आंसर इस। भागूंगा बोलता है जी, नहीं पढ़ूंगा करके पांचवें प्रश्न का। क्लियर? तो I hope यहां तक आपको बहुत अच्छे से समझ में आ रहा होगा। अगले प्रश्न पर आते हैं, छठवां, निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? ठीक है, अब सत्य आप देखोगे तो पहले ही मुझे एक शब्द दिख रहा है, बादल खोल वन्यजीव अभ्यारण्य। तो मैं आपको बादल खोल के बारे में बता देता हूं। तो बादल खोल वन्यजीव अभ्यारण्य जो है 1975 में इसका गठन हुआ। 105 वर्ग किलोमीटर इसका क्षेत्रफल है। ये छत्तीसगढ़ के जशपुर जिले में है और यह छत्तीसगढ़ का क्षेत्रफल के अनुसार सबसे छोटा वन्यजीव अभ्यारण्य है। ब जैसे दिख रहा है ना, ये व है, वन्यजीव अभ्यारण्य है। ठीक है, चलिए अब कथनों को देखते हैं। सबसे पहले आपको याद रखना है, दिमाग में रख लेना कि हमको ना सत्य कथन बताना है। क्या बताना है, कौन सा कथन सत्य है बताना है। ठीक, तो यहीं पर मार्क करके चलते हैं क्या सही क्या गलत। छत्तीसगढ़ में बादलखोल वन्यजीव अभ्यारण्य सबसे बड़ा है। हमने क्या देखा, बादलखोल सबसे छोटा है, तो ये स्टेटमेंट होगा गलत। सबसे बड़ा कौन सा है, तो मैं आपको बता दूं सबसे बड़ा है तमोर पिंगला वन्यजीव अभ्यारण्य। कहाँ है, सूरजपुर जिले में है। क्षेत्रफल 608 वर्ग किलोमीटर है। ठीक है, चलो, यह छत्तीसगढ़ के जशपुर जिले में स्थित है। यह मतलब अब आगे सारे स्टेटमेंट्स बादल खोल को ही इंगित कर रहे हैं, ठीक है ना, या उसी को पॉइंट आउट कर रहे हैं। ठीक, तो यह छत्तीसगढ़ के जशपुर जिले में है, तो देखा ही है यार हमने कौन से जिले में है, तो जशपुर जिले में। तो जशपुर जिले में स्थित है, तो सही बात है, सेकंड स्टेटमेंट सही है। काहे भाग रहे हो भाई?
स्थापना दो हज़-, अ, दो हज़ार पाँच बोल रहा हूँ, देखो लिखा 1975 है ना, तो स्थापना 1975, तो ये बता ही चुका हूँ स्थापना कब हुई है, 1975 में। तो तीसरा स्टेटमेंट भी सही है। चौथा स्टेटमेंट, इसका क्षेत्रफल 802 वर्ग किलोमीटर, मैंने क्या बताया इसका क्षेत्रफल कितना है, 105 वर्ग किलोमीटर, 802 नहीं है, 105 है। तो चौथा स्टेटमेंट गलत। फिर से प्रश्न को अच्छे से पढ़ो, पूछा है कौन सा कथन सत्य है या सही है, सही बताना है आपको ना, तो सही है 2 और 3। तो हमें कोई ऐसा ऑप्शन सिलेक्ट करना है जिसमें बोल रहा हो कि 2 और 3 सत्य है। तो पहला क्या बोलता है, 1 2 4 सत्य है, नहीं हो सकता ये तो। दूसरा या ऑप्शन बी क्या बोलता है, 2 और 3 सत्य है, और 2 और 3 सत्य है, यही हमने भी अपने सोल्यूशन में निकाला है। मतलब ऑप्शन बी जो है ये सही ऑप्शन होगा आपके छठवें प्रश्न का। क्लियर? तो यहां पर छठवां प्रश्न हो गया। अगले प्रश्न पर आ जाते हैं, क्या सातवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी जनजाति मुख्यतः रायपुर संभाग में निवास करती है? इससे पहले ना मैं थोड़ा सा एक घुट पानी पीना चाहूंगा। हाँ, बोल बोल के क्या है, गला सूख जाता है यार। चलो बढ़िया, बताते हैं अब आगे। कोल जनजाति, कोल जनजाति मुख्य रूप से कहाँ मिलती है? तो मिलती है ये कोरिया जिले में। उरांव जनजाति कहाँ मिलती है? तो कोरिया जिले में। इसके अलावा है सूरजपुर जिला, उसके अलावा क्या है तो बलरामपुर जिला, उसके अलावा क्या है तो है सरगुजा, फिर क्या है तो है जशपुर, और क्या है तो रायगढ़। क्लियर? तो कोल देखा हमने कोरिया, तो ये जो हमारा कोरिया जिला है ना, यहाँ पर मैं के से लिख देता हूं कोल, ठीक है। उसके बाद उरांव, तो कोरिया में भी देखा है, सूरजपुर में भी देखा है, बलरामपुर में देखा है, सरगुजा में देखा है, जशपुर में देखा है और रायगढ़। ठीक है, तो ये क्या है उरांव, और ये के है ना, इसको हिंदी में कोल लिख देता हूँ। कहाँ गया सीसमेटनी, सीसमेटनी जानते हो नहीं, इरेजर, ठीक। अरे कोरिया क्यों लिख रहा हूँ मैं अभी, आप लोग के बात करने चेक करनी है, कोल है तो कोल उरांव। अब आप देखो रायपुर संभाग की बात हो रही है, हमने क्या देखे हैं या हम क्या देख रहे हैं, कोल उरांव, ये छत्तीसगढ़ में कहाँ मिल रहा है? प्रमुख रूप से सरगुजा संभाग की ओर। मतलब कोल और उरांव ये आपके सही आंसर नहीं हो सकते हैं, क्योंकि हमको क्या बताना है, रायपुर संभाग में कौन सा प्रमुख रूप से मिल रहा है। ठीक, अब अगला क्या है, कमार। अब कमार जनजाति के बारे में मैं आपको बताऊं कमार जनजाति मिलती है कहाँ? तो महासमुंद। महासमुंद के बाद कहाँ? तो ये गरियाबंद के बाद कहाँ? तो धमतरी, और उसके बाद कांकेर। तो ये हमारी कौन सी जनजाति है? कमार जनजाति। अब आप देखोगे रायपुर संभाग के महासमुंद में, गरियाबंद में धमतरी मिल रही है, इसके अलावा बस्तर संभाग के कांकेर में। तो प्रमुख रूप से कमार जनजाति को अगर आप देखो तो ये तीन जिले हैं जो कि कहाँ पर है? रायपुर संभाग में। तो रायपुर संभाग में प्रमुख रूप से कौन सी जनजाति मिल रही है? तो कमार बिल्कुल मिल रही है। उसके बाद आ जाओ भुंजिया। तो भुंजिया के लिए ना मैं कलर जो है ना पेन का थोड़ा चेंज कर देता हूँ। हाँ, अब भुंजिया कहाँ कहाँ? तो ये भी सबसे पहले कहाँ? तो एक जिला महासमुंद, फिर एक गरियाबंद, फिर क्या? धमतरी, और धमतरी के बाद याद रखना आपको एक जिला नाम है क्या? कोंडागांव। कोंडागांव कहाँ पर है? तो बस्तर संभाग में। तो ये जो लाल है ना, ये है भुंजिया जनजाति। ठीक, तो भुंजिया जनजाति, भुंजिया को भी अगर आप देखो तो प्रमुख रूप से कहां पर है? तो महासमुंद है, गरियाबंद है, धमतरी, मतलब वही रायपुर संभाग में। इसके अलावा बस्तर संभाग में एक जिला है, नाम है क्या? कोंडागांव। ठीक, तो अगर हम देखें तो प्रमुख रूप से यह भी कहां मिल रही है? तो रायपुर संभाग में ही मिल रही है। अब है क्या? दोरला। दोरला को आप देखें ना तो यह जो जनजाति है एक तो मिलती है बस्तर संभाग के सुकमा जिले में, दूसरा बस्तर संभाग के बीजापुर जिले में। तो ये कौन सी जनजाति है? दोरला। तो दोरला को भी अगर आप देखोगे तो प्रमुख रूप से कहाँ है? तो है बस्तर संभाग में, मतलब दोरला भी आपका सही नहीं हो सकता। तो प्रमुख रूप से हमने क्या देखा? कोल सरगुजा संभाग में मिल रहा है। उरांव जनजाति यह भी लगभग सरगुजा संभाग में, सिर्फ एक जिला है रायगढ़, ठीक, जो कि कहाँ है? तो बिलासपुर संभाग में। फिर दोरला जनजाति को भी आप देखोगे तो सुकमा बीजापुर, मतलब प्रमुख रूप से यह भी बस्तर संभाग में। बचे क्या? तो कमार भुंजिया। हमने क्या देखा? महा कमार के रिस्पेक्ट में पहले बता रहा हूं, तो महासमुंद, गरियाबंद, धमतरी, कांकेर। तो प्रमुख रूप से महासमुंद और गरियाबंद, धमतरी तीन जिले हो गए कहाँ के? तो रायपुर संभाग के। भुंजिया भी देखोगे तो प्रमुख रूप से कहाँ पर है? तो महासमुंद, गरियाबंद, धमतरी और कोंडागांव, मतलब प्रमुख रूप से यह भी रायपुर के तीन संभाग आपको दिखी, सॉरी रायपुर संभाग के तीन जिले दिख ही रहे हैं आपको, कौन से? तो महासमुंद है, गरियाबंद है और धमतरी। तो प्रमुख रूप से कमार और भुंजिया ये दोनों जो है ये मिलते हैं आपके रायपुर संभाग में। ठीक, तो हमें क्या बताना है रायपुर संभाग में? तो एक सी कमार और दूसरा डी भुंजिया, ये दोनों मिलते हैं कहाँ? आपके रायपुर संभाग में प्रमुख रूप से। ठीक है भाई, अब ऑप्शन को देखो तो ऑप्शन डी क्या बोलता है? ए बी ई तो हो ही नहीं सकता। ए बी ई मतलब कोल, उरांव, दोरला, पॉसिबल ही नहीं है। कोल और उरांव तो कहाँ सरगुजा संभाग, दोरला कहाँ बस्तर संभाग। ए बी सी तो ए और बी फिर से कोल और उरांव बोल रहा है यार, ये तो नहीं मिलते हैं रायपुर में। ऑप्शन सी में आओ, सी डी, कमार भुंजिया, तो कमार और भुंजिया सी डी, यही आपका सही आंसर है। हमने सी और डी ही निकाला था। क्लियर? तो मेरे हिसाब से ये सातवां प्रश्न आपको आसानी से समझ में आ गया होगा। और बेहतर कब समझ में आएगा? जब आपको याद होगा कौन-कौन सी जनजाति कहाँ-कहाँ पर मिलती है। ठीक है, तो इसके रिस्पेक्ट में ऑलरेडी जो है मैंने एक वीडियो बनाया ही था, अगर आपने नहीं देखा है तो बता दूं, आप CGPSC का हम लोग प्री के लिए फ्री लाइव क्रैश कोर्स चला रहे थे, तो Competition Community के यूट्यूब चैनल पे जाइएगा, वहां पर प्लेलिस्ट पर जाएंगे ना तो सीजीजीएस के फ्री वीडियोस आपको दिखेंगे। 39 वीडियोस रहेगा, सीजीजीएस का लाइव क्रैश कोर्स लिखा होगा, वहां पर जाएं, हर एक वीडियो में टॉपिक दिया है। आर्ट एंड कल्चर सेक्शन में आप पहला वीडियो है ना उसमें देखेंगे तो मैंने कौन-कौन सी जनजातियां कौन-कौन से जिलों में मिलती हैं उसको डिटेल में बताया है। ठीक है, चलिए आगे आठवां प्रश्न है, निम्नलिखित राज्यों को छत्तीसगढ़ के साथ उनकी बनने वाली सीमा के अनुसार आरोही क्रम में जमाएं। आरोही क्रम मतलब इंक्रीजिंग ऑर्डर, मतलब सबसे पहले आप क्या लिखोगे, छोटे से कहां पहुंचोगे तो बड़े तक। ठीक, तो आई होप इतना समझ गए होंगे। तो छोटे से बड़े तक लिखना है। अब आपको मैं बना के बताता हूं छत्तीसगढ़ की बाउंड्रीज। तो आपको याद है जब मैं मैपिंग सेक्शन पढ़ा रहा था मैंने बताया था ये दो सींग निकालना है, फिर दो पूंछ निकालना है, एक लाइन निकालना है छत्तीसगढ़ के सबसे पूर्वी जिले से, एक लाइन निकालना है सबसे पश्चिमी जिले से, और एक लाइन कहां से निकालना है तो राजनांदगांव से। ठीक, अब देखो राज्यों के नाम। तो सबसे पहले चालू करते हैं यहां से। तो ये है ओडी उड़ीसा, के नीचे है एपी आंध्र प्रदेश। तो ओडी उड़ीसा, एपी आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश के बाद क्या है तो ये है टीएल से तेलंगाना, एमएच से क्या है महाराष्ट्र, उसके बाद है एमपी से मध्य प्रदेश। ऊपर की ओर देखेंगे तो क्या है यूपी उत्तर प्रदेश, उसके बाद जेएच झारखंड। तो छत्तीसगढ़ कितने राज्यों से घिरा है तो देखते जाइए, पहला उड़ीसा है, सेकंड आंध्र प्रदेश है, तीसरा तेलंगाना है, चौथा महाराष्ट्र, पांचवा मध्य प्रदेश, छठवां उत्तर प्रदेश, सातवां झारखंड। क्लियर? तो छत्तीसगढ़ असल में सात राज्यों से घिरा हुआ है, इतना आपको याद रखना है। अब इन राज्यों के साथ सीमा कैसी बनती है तो मैं आपको बता देता हूं कि सीमाओं की लंबाई, तो आप ना एक क्रम से पहले सबको लिख लेंगे। तो उड़ीसा से चालू करते हैं तो ओडी उड़ीसा, फिर एपी आंध्र प्रदेश, उसके बाद टीएल तेलंगाना, उसके बाद क्या है तो एमएच महाराष्ट्र, उसके बाद है एमपी मध्य प्रदेश, उसके बाद क्या लिखना है तो यूपी उत्तर प्रदेश, जेएच से लिखना है झारखंड। तो ये सातों राज्यों को आप क्रम में लिख दो पहले। उसके बाद सबसे बड़ी सीमा याद रखना 830 किलोमीटर की कौन बनाता है, उड़ीसा।
आंध्र प्रदेश सबसे छोटी बनाता है 830, तो 3 का 3 यहां लिखो, 8 को यहां ले आओ, तो बन गया 38 किलोमीटर। कौन बनाया? आंध्र प्रदेश। तो सबसे लंबी कभी पूछे तो उड़ीसा, सबसे छोटी पूछे तो आंध्र प्रदेश, याद रखना। टी एल तेलंगाना, तो 3 का 3 यहां ले आओ। अब देखो 8 को क्या लिख सकते हो, तो 8 कैसे लिख सकते हो ना, 1 धन 7, ठीक। तो 8 को लिख दो 1 7, तो 173 किलोमीटर, 173 तेलंगाना। महाराष्ट्र, फिर ये 3 को सामने लाओ, 7 का 7 उतार दो, 3 7, 7 के बाद अगला विषम संख्या या ऑड नंबर क्या आता है, तो आता है 9, 379 किलोमीटर, ठीक। 830, 38, 173, 379। फिर मध्य प्रदेश का यार आप सीधा याद रख लेना 410 किलोमीटर। फिर उत्तर प्रदेश है तो ये 10 को सामने लाओ, 1 0, 4 के पहले क्या आता है 3, तो 103 किलोमीटर, ठीक। उसके बाद क्या है, जे एच झारखंड। तो कुछ समय के लिए मानो कि ये जो महाराष्ट्र है 379 के जगह है 370 मानो, तो झारखंड याद रखना है 270, तो 370 और 270 याद रह जाएगा आसानी से। वैसे 370 नहीं है, 379 है, याद रखने के लिए बोला था। क्लियर? तो ध्यान आपको रखना है इन सातों राज्यों या इन सातों राज्य जो कि छत्तीसगढ़ के साथ जितनी लंबी सीमा बनाते हैं उसको मैंने आपको याद रखना सिखा दिया, ठीक। उत्तर प्रदेश, चलो नीचे लिखते जाता हूं, ये 103 किलोमीटर की सीमा बनाया, देखा हमने। मध्य प्रदेश ने 410 किलोमीटर की बनाया था, महाराष्ट्र ने 379 और उड़ीसा ने कितना देखा है हमने, 830 किलोमीटर लंबी सीमा बनाई। कुछ लोग के मन में आ रहा होगा कुल कितनी बनाते हैं करके, सबको जोड़ देना, कुल पता चल जाएगा छत्तीसगढ़ राज्य की सीमा की लंबाई कितनी है करके, ठीक। तो 830 है, 379 है, 410 है, 103। अब क्या है, क्रम है आरोही, मतलब सबसे छोटा पहले लिखना है। तो उत्तर प्रदेश, तो उत्तर प्रदेश की जगह मैं डी लिख सकता हूं, डी में लिखा है तो। उसके बाद उससे थोड़ा बड़ा, तो देखो 379 है महाराष्ट्र वाला, महाराष्ट्र बी में लिखा है तो मैं बी लिख सकता हूं, तो डी हो गया, बी हो गया। उसके बाद क्या है, तो मध्य प्रदेश है 410, सी में लिखा है तो मैं सी लिख सकता हूं। और उसके बाद क्या है, तो उड़ीसा है 830 लिखा है ए में, तो मैं ए लिख सकता हूं। तो डी बी सी ए ये सही है आरोही क्रम या इंक्रीजिंग ऑर्डर। अब आप देखो डी बी सी ए हमको कहां मिलेगा, तो ऑप्शन ए से चालू करते हैं, ए बी सी डी ये तो गलत हो गया, B A C B D, ये भी गलत है। ऑप्शन सी को देखो, डी सही है, डी मिल रहा है हमको पहले, उसके बाद बी है तो बिल्कुल सही, उसके बाद बी है, उसके बाद सी है क्या, तो हाँ बिल्कुल सी है, और उसके बाद ए है क्या, तो हाँ बिल्कुल ए है। तो ऑप्शन सी जो है, ऑप्शन सी सही आंसर है आपके आठवें प्रश्न का। क्लियर? तो इस प्रकार से आठवां प्रश्न भी खत्म हो जाता है। आ जाते हैं अगले प्रश्न पे। नौवां प्रश्न क्या है, सही मिलान करना है। तो एक ओर जिले हैं, दूसरी ओर क्या है, तो प्रागैतिहासिक कालीन स्थल है। चलिए तो एक एक करके पहले मैं आपको बताते जाता हूं, थोड़ा सा रेफरेंस दूंगा कि मैंने कहां पर पढ़ाया था, आपको थोड़ा सा याद भी होना चाहिए। हिस्ट्री वाला सेक्शन का जो पहला वीडियो था उसी में मैंने छत्तीसगढ़ में प्रागैतिहासिक कालीन स्थलों को मैप पर प्लॉट करके दिखाया था। तो एक बार चाहे ना तो उस वीडियो को आप लाइव क्रैश कोर्स वाले में जाके हिस्ट्री सेक्शन का पहला वीडियो है उसको देख लेना। तो दुर्ग में हमने क्या देखा था, नव पाषाण काल से संबंधित एक स्थल है, नाम है क्या, तो अर्जुनी। क्या नाम है, अर्जुनी। गौरेला पेंड्रा मरवाही में मैंने बताया था उत्तर पाषाण काल से संबंधित एक स्थल है, नाम है क्या, धनपुर। बस्तर, तो ये बस्तर है भाई। बस्तर में मैंने क्या बताया था आपको, तो बस्तर में मध्य पाषाण काल, तो ये कौन सा है, नव पाषाण काल, ये मैंने बताया उत्तर पाषाण काल, और ये मैं बता रहा हूं आपको मध्य पाषाण काल से संबंधित कौन-कौन से स्थल है। तो सबसे पहले है घाट लोहांग, उसके बाद है खड़ग घाट, घाट लोहांग खड़ग घाट, उसके बाद है कालीपुर और है भातेवाड़ा। समझ में आया, घाट लोहांग खड़ग घाट कालीपुर भातेवाड़ा, ये कहां पर बताया था, बस्तर में। ठीक, चलिए अब आई होप इजीली आप समझ गए होंगे मैच करना। तो घाट लोहांग हमने क्या देखा है, तो बस्तर में, तो बी वन हो गया। गौरेला पेंड्रा मरवाही में धनपुर देखा है, तो क्या हो गया, ए थ्री हो गया। और सी दुर्ग में हमने क्या देखा है, अर्जुनी, तो सी टू हो गया। क्लियर? तो ए गौरेला पेंड्रा मरवाही से धनपुर मैच हो जाता है, बी बस्तर से घाट लोहांग जो कि वन में दिया है मैच हो जाता है, सी दुर्ग से अर्जुनी मैच होता है जो कि दिया है टू में। तो A three B one C two ये बनना चाहिए। अब A three B one C two, अब देखो ए थ्री देखोगे तो सी में और डी में दोनों में दिख रहा है। अब ए थ्री के बाद बी वन आना चाहिए, तो ए थ्री के बाद बी वन सी में है, और क्या आखिरी में सी टू है, तो बिल्कुल है सी टू, मतलब ऑप्शन सी जो है बिल्कुल मैच कर रहा है उस कोड से जिस कोड को हमने बनाया है, A three B one C two. Clear? तो ये जो सी है यही आपके नौवें प्रश्न का होगा सही आंसर। तो यहां पर नौवां प्रश्न भी खत्म हो जाता है। आ जाते हैं अपने दसवें प्रश्न पर। देखिए फिर से क्या है, तो ये एक स्टेटमेंट वाला क्वेश्चन है। बिलासपुर एक भू आवेष्टित जिला है। बिलासपुर अंतर्राज्यीय सीमा बनाता है। 1861 में जिला बनाया गया और इसे संभाग 1956 में बनाया गया। ठीक, तो सबसे पहले ना थोड़ा सा मैप देखते हैं। देखो ये बिलासपुर संभाग को मैंने क्या किया है, तो जूम इन कर दिया है। तो ये जो बिलासपुर संभाग, पहले संभाग को देखते हैं पूरा, ये संभाग का मैप है। अब इस संभाग में एक जिला और उस जिले का नाम क्या था, बिलासपुर। तो ये पूरा जो है ना, ये बिलासपुर जिला हुआ करता था। ठीक है, कब का, तो 2019 तक इतना बड़ा था मान लो। कब तक, 2019 तक। तो 2019 की मैं बात करूं, असल में होता क्या है, एक डेट याद रख लेना, डेट है 10 फरवरी 2020। 10 फरवरी 2020 के दिन इस बिलासपुर से ये जो हिस्सा है इसे काट कर एक नया जिला बनाया गया, नाम था क्या, गौरेला पेंड्रा मरवाही। इसलिए मैंने आपको क्या कहा, 2019 तक या जनवरी 2020 भी कहो, कोई दिक्कत नहीं है। घोषणा होने से नया जिला नहीं बनता है ना, अस्तित्व में कब आया है याद रखना। तो 10 फरवरी 2020। तो 10 फरवरी 2020 से पहले की बात करूं तो ये पूरा का पूरा क्या था, बिलासपुर जिला। अब ये जो बिलासपुर जिला है, यहां पर आप देख रहे हैं कि अंतरराज्यीय सीमा बना रहा है, मतलब छत्तीसगढ़ की सीमा किसी और राज्य के साथ बना रहा है। किस राज्य के साथ बनाता था, तो मध्य प्रदेश के साथ बनाता था। ठीक है, लेकिन हुआ क्या, इसको काट कर क्या बना दिए, तो ये जितना मैं ब्लैक कर रहा हूं ये बन गया गौरेला पेंड्रा मरवाही बन गया भाई। कब बन गया है, तो 10 फरवरी 2020 को बन गया है। और जब ये गौरेला पेंड्रा मरवाही बन गया तो अब बचा हुआ हिस्सा जो है वो क्या है, तो अभी का हमारा बिलासपुर जिला है। ठीक है, चलिए अब कुछ फैक्ट्स बता देता हूं आपको। तो सबसे पहले भू आवेष्टित जिला क्या होता है, तो ऐसा जिला जो कि अंतरराज्यीय सीमा में पार्टिसिपेट ना करे, मतलब यह छत्तीसगढ़ के परिप्रेक्ष्य में एक ऐसा जिला होगा जो कि छत्तीसगढ़ की किसी और राज्य के साथ सीमा नहीं बनाएगा। ठीक, दूसरी बात, भारत के परिप्रेक्ष्य में जब आप देखोगे भू आवेष्टित राज्य, तो उन राज्यों को कहा जाता है जो कि अरब सागर, इंडियन ओशियन या बे ऑफ बंगाल, बंगाल की खाड़ी को भी टच ना करते हैं। तो भाई जब छत्तीसगढ़ टच नहीं कर रहा है, बिलासपुर के टच होने का संभावना ही नहीं पैदा होता है। बिलासपुर टच करता है क्या? अरब सागर, Indian Ocean, Bay of Bengal किसी को नहीं करता है वो। तो या तो वाटर बॉडी को नहीं करना चाहिए या तो नहीं, वैसे तो वाटर बॉडी को भी नहीं करना चाहिए, पहला पॉइंट। और सेकंड पॉइंट क्या होता है, तो सेकंड पॉइंट ये होता है कि छत्तीसगढ़ की सीमा किसी और के साथ ना बनाए।
ठीक, तो दोनों नहीं करता है बिलासपुर, मतलब बिलासपुर अब क्या है, तो भू आवेष्टित जिला है। लेकिन 10 फरवरी 2020 से पहले था क्या, तो नहीं था। तो ये अब हमारा बिलासपुर जिला है, आप देख रहे हैं कैसा है, ये भू आवेष्टित जिला है ये। ठीक है, बना रहा है क्या छत्तीसगढ़ के साथ सीमा किसी की नहीं बना रहा है। टच हो रहा है क्या अरब सागर, Indian Ocean, Bay of Bengal से? नहीं हो रहा है। ठीक है, चलिए अब स्टेटमेंट्स को देखते हैं। पहले बताना है कौन सा स्टेटमेंट गलत है, बताना है, याद रखना ना, यहाँ पे ध्यान रखना भैया, कौन सा कथन गलत है बताना है। तो बिलासपुर भू आवेष्टित जिला है, ये स्टेटमेंट तो सही है। बिलासपुर अंतर्राज्यीय सीमा बनाता है, ये स्टेटमेंट अब गलत है। पहले बनाता था लेकिन गौरेला पेंड्रा मरवाही के बनने के बाद नहीं बनाता है। 1861 में इसको जिला बनाया गया, तो बिल्कुल आपको याद होगा जिला गठन जब मैं बता रहा था, मैंने बताया था 1861 में रायपुर, बिलासपुर और संबलपुर इन तीनों को जिला बनाया गया था। तो बिलासपुर भी बना था 1861 में, सही है। बिलासपुर को संभाग का दर्जा मिला 1956 में, तो हाँ बिलासपुर को संभाग का दर्जा 1956 में मिला है। मतलब स्टेटमेंट 1, 3, 4 सही है और स्टेटमेंट 2 जो है वो गलत है। हमें बताना था स्टेटमेंट 2 जो है वो क्या है, गलत है। ठीक, हमें बताना है कौन सा स्टेटमेंट गलत है, तो स्टेटमेंट 2 गलत है। अब आप ऑप्शन को देखोगे तो ऑप्शन ए बोलता है 2 3 4, ऑप्शन बी बोलता है 1 3 4, ऑप्शन सी बोलता है 1 और ऑप्शन डी बोलता है इनमें से कोई नहीं। तो सही ऑप्शन ऐसा होना चाहिए जिसमें दिया हो कि स्टेटमेंट 2 जो है वो क्या है, गलत है। ऐसा तो नहीं मिल रहा है, तो बचा क्या ऑप्शन, इनमें से कोई नहीं। तो ये इनमें से कोई नहीं जो है वो आपका 10वें प्रश्न का हो जाएगा सही आंसर। ठीक है, चलिए अब यहां से कुछ फैक्चुअल क्वेश्चंस आ जाते हैं, एकदम फैक्चुअल वन लाइनर, तो उनको भी प्रैक्टिस कर लेते हैं। ये भी पूछता है भाई, औद्योगिक क्षेत्र खैरा किस जिले में स्थित है? तो अगर आप इकोनॉमिक सर्वे की पढ़ाई कर रहे हो तो गत 2 वर्षों से आपने पढ़ा होगा कि एक औद्योगिक क्षेत्र है खैरा जो कि प्रस्तावित। तो आप वैसे प्रश्न 11वां है, चैप्टर भी उसमें 11वां है, 11वें चैप्टर में दिया हुआ है, देखना। ठीक है, नहीं देख पाए हो तो याद रखना 28 तारीख, 28 जनवरी 12 से 5 बजे के बीच में इकोनॉमिक सर्वे की लाइव क्लास है, तो उसमें तो मैं डिस्कस करूंगा ही, तो आप उसको भी अटेंड कर सकते हो। ठीक है, तो ये जो औद्योगिक क्षेत्र खैरा है, हम पढ़ रहे हैं 2 साल से, ये कहाँ प्रस्तावित है? तो बेमेतरा जिले में। बेमेतरा जिला को एक बार देख लेते हैं। तो ये जो है ना, ये हमारा दुर्ग संभाग है और इस दुर्ग संभाग में ये जो जिला है ये है हमारा बेमेतरा जिला। तो इसी बेमेतरा जिला में एक औद्योगिक क्षेत्र, नाम है क्या, खैरा, प्रस्तावित है। ठीक, बेमेतरा कहाँ दिया है? ऑप्शन बी में। तो 11वें प्रश्न का सही आंसर क्या है? तो आपका ऑप्शन बी जो है वो 11वें प्रश्न का है सही आंसर। अगला प्रश्न है 12वां, डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी ताप विद्युत गृह। अब देखो एक चीज मैं आपको बता दूं, राज्य द्वारा, राज्य यहां पर छत्तीसगढ़ को कह रहा हूं, राज्य द्वारा स्थापित ताप विद्युत संयंत्रों की अगर मैं बात करूं तो अभी हमें दो जिलों में मिलेंगे। एक जिला क्या है तो कोरबा, और उसके दक्षिण में क्या है जांजगीर चांपा। कोरबा को अगर मैं ईस्ट और वेस्ट में बांटूं तो कोरबा ईस्ट या कोरबा पूर्व में एक है पावर प्लांट नंबर तीन या ताप विद्युत गृह क्रमांक तीन। उसके बाद और क्या है, डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी ताप विद्युत गृह या थर्मल पावर प्लांट। पश्चिम में देखोगे तो एक हसदेव है थर्मल पावर प्लांट और एक क्या है कोरबा पश्चिम का विस्तार, कोरबा वेस्ट का एक्सटेंशन लिख देता हूं। और उसके बाद जांजगीर चांपा जिला है ना, वहां पर क्या है तो मड़वा तेंदू भाठा। यहाँ पर क्या पूछा है, डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी ताप विद्युत गृह स्थित है किस जिले में? तो हमने क्या देखा है, कोरबा पूर्व में है डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी ताप विद्युत गृह। इसके बारे में कुछ फैक्ट्स को आपको याद रखना है। क्या फैक्ट है, तो 2007 में यहाँ पर 250 मेगावाट के दो यूनिट की कमीशनिंग हुई है, मतलब यहाँ से अभी 500 मेगावाट की उत्पादन क्षमता है। क्लियर है? तो इस बात को ध्यान रखना है, डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी ताप विद्युत गृह, ये क्वेश्चन पूछा भी है, ठीक है, कहां पर है करके। अच्छा, एक और चीज आपको ध्यान रखना है, सेंट्रल इलेक्ट्रिसिटी अथॉरिटी सीईए ने वर्ष 2019-20 में क्या किया था, 250 ताप विद्युत संयंत्रों की रैंकिंग की थी, जिसमें से ये doctor Shyama Prasad Mukherjee thermal power plant है कोरबा पूर्व का, उसका रैंक कितना आया था, आठवां, भारत में आठवां रैंक, याद रखना आपको, ठीक, इंपॉर्टेंट है, इकोनॉमिक सर्वे में अलग से बिल्कुल पॉइंट आउट करके दिया है। तो हमने क्या देखा, कौन से जिले में स्थित है, कोरबा जिले में। कोरबा जिला कौन से ऑप्शन में दिया है, ऑप्शन ए में। तो बारहवें प्रश्न का सही आंसर क्या है, तो ऑप्शन ए जो है वो आपके बारहवें प्रश्न का सही आंसर है। अगला प्रश्न क्या है, तेरहवां, अपैरल पार्क कहाँ है? तो देखो ये छत्तीसगढ़ के बिल्कुल मध्य में एक जिला है, क्या नाम है, रायपुर। रायपुर में एक औद्योगिक क्षेत्र है, नाम है क्या, भनपुरी। अब इसी भनपुरी में क्या है, तो भनपुरी में ही अपैरल पार्क है। भूल जाओ कभी ना तो याद रखने का बढ़िया तरीका बता देता हूं। तो जब अपैरल, अपैरल मतलब रेडीमेड कपड़ा, तो लड़की लोग अपैरल या रेडीमेड कपड़ा लेने जाते हैं ना, तो लोग क्या सोचते हैं पता है, पूरी दुकान जो है उसको क्या कर देंगे, खरीद लेंगे, ऐसा सोचते हैं। तो पूरी, तो पूरी से भनपुरी, इस प्रकार से आसानी से याद रख सकते हैं तेरहवें प्रश्न को। भनपुरी, तो भनपुरी में क्या है, अपैरल पार्क कहां पर है, तो रायपुर में, ठीक।
अगला प्रश्न, रहंगी। अब रहंगी क्या है? तो रहंगी बेसिकली पक्षी अभ्यारण्य या बर्ड सेंचुरी है, बी एस बर्ड सेंचुरी। तो देखो बर्ड सेंचुरी या पक्षी अभ्यारण्य आपको याद होना चाहिए, हमने दो जिलों में देखा था। एक कहाँ देखा था? तो बी से बिलासपुर, और दूसरा क्या देखा था हमने? तो बी से बेमेतरा। इसको ना हिंदी में लिख देता हूँ, नहीं तो गड़बड़ हो जाएगा। तो बी से बिलासपुर और बे से बेमेतरा, बिलासपुर और बेमेतरा। बिलासपुर में क्या देखा था हमने? देखा था रहंगी, और बेमेतरा में क्या देखा था हमने? देखा था गिधवा। समझ में आया? तो ये दो पक्षी अभ्यारण्य, बेमेतरा गिधवा, बिलासपुर रहंगी। क्या पूछा है? रहंगी कहाँ पर है? तो मैंने क्या बताया, रहंगी कहाँ पर देखे हो? बिलासपुर। अब देखो बिलासपुर कहाँ लिखा है? तो ऑप्शन सी में लिखा है। तो ऑप्शन सी बिलासपुर जो है वो आपके चौदहवें प्रश्न का सही आंसर। कहाँ पर है बिलासपुर? तो बताने की जरूरत नहीं पड़ना चाहिए, ये बिलासपुर है। अगला प्रश्न क्या है? Sonbarsa nature safari. Nature safari फिर से याद होगा आपको, हमने दो नेचर सफारी देखे। एक हमने क्या देखा था? सोनबरसा। अब आप लोग सोच रहे हो कि देखा था, देखा था, कहाँ देखा था? तो वही लाइव क्रैश कोर्स में मैंने इसको बताया था जब जिलों की पढ़ाई कर रहे थे। तो सोनबरसा नेचर सफारी बलौदा बाजार भाटापारा जिले में, और दूसरा इंदिरा प्रियदर्शनी, इसको रायपुर के मोहरेंगा में देखा था नेचर सफारी। क्लियर है? तो दो नेचर सफारी, इंदिरा प्रियदर्शनी जिसको पहले मोहरेंगा नेचर सफारी भी बोल देते थे, नाम बदल गया, इंदिरा प्रियदर्शनी के नाम से हो गया है, ठीक है, रायपुर जिले में है। सोनबरसा नेचर सफारी बलौदा बाजार भाटापारा जिले में है। आपको प्रश्न में क्या पूछा है या क्वेश्चन में, तो सोनबरसा नेचर सफारी के बारे में तो मैंने आपको बताया है बलौदा बाजार भाटापारा जिले में है ये। देखिए ऑप्शन में कहाँ पर दिया है, तो ऑप्शन बी में दिया है बलौदा बाजार। तो ये है भैया ऑप्शन बी आपका पंद्रहवें प्रश्न का सही आंसर, बलौदा बाजार। ठीक है, तो ये हो गया पंद्रहवां क्वेश्चन। आ जाते हैं सोलहवां क्वेश्चन, डिडनेश्वरी देवी मंदिर किस नदी के तट पर स्थित है? चलो थोड़ा सा आपको हम बता देते हैं, मैं आपको बड़ा करके। ये एक जिला है कोरबा, <clears throat> यहां से एक नदी निकलती है और ये जो नदी है ना, ये बिलासपुर की पूर्वी सीमा बनाते हुए चलती है। नदी का नाम क्या है? तो नदी का नाम है, बहुत ज्यादा मोटा लिखा रहा है यार, पतला कर लेते हैं, लीलागर। क्या नाम है नदी का? लीलागर नदी। अब ये जो लीलागर नदी है ना, इस नदी के तट पर ये जो बिलासपुर जिला है, यहाँ पर एक नगर या एक शहर है, नाम है क्या उसका? तो नाम है मल्हार। क्या नाम है शहर का? मल्हार। और ये जो मल्हार है, यहाँ पर एक बहुत फेमस मंदिर, मंदिर का नाम क्या है? तो डिडनेश्वरी देवी मंदिर। तो मैंने आपको क्या बताया, नदी है लीलागर, इसी का प्राचीन नाम हमने देखा था क्या, नीडिला। ठीक, ये बिलासपुर की पूर्वी सीमा पर चल रही है और इसी के तट पर बिलासपुर में एक शहर है मल्हार, इसका प्राचीन नाम प्रसन्नपुर बताया था। और फिर क्या बता रहा हूं, मल्हार जो है वहां पर डिडनेश्वरी देवी मंदिर है। मतलब डिडनेश्वरी देवी मंदिर किस नदी के तट पर हुआ, तो लीलागर नदी के तट पर हुआ, ऐसा कहा जा सकता है। ठीक है, चलिए अब डिडनेश्वरी देवी मंदिर किस नदी के तट पर स्थित है, ये प्रश्न है। अब आप लोग ऑप्शन को देखो तो लीलागर हमने देखा है और यही लीलागर ऑप्शन डी में दिया है। ठीक है, तो ऑप्शन डी जो है ना, ये आपका सही आंसर होगा सोलहवें प्रश्न के। अब कुछ लोग के मन में आ रहा होगा लीलागर नदी के एकदम किनारे में थोड़ी डिडनेश्वरी देवी मंदिर है, तो पीएससी का जो डेफिनेशन है नदी के तट पर होने का, ये आठ आठ दस दस किलोमीटर तक रहता है। एक बार पलारी जो है ना, उसको महानदी के तट पर पीएससी आंसर लिया है, तो आसपास जो कुछ रहता है ना उसको सबको तट पे मान लेता है पीएससी, तो कम से कम आपको थोड़ा सा जानकारी होना चाहिए। तो एकदम से सोचने मत लगना थोड़ी सा नदी के एकदम ही किनारे में है करके, तो ऐसा भी आंसर लिया जाता है, तो मानसिक रूप से तैयार रहेंगे। ठीक है, तो इस वीडियो में हमने 16 प्रश्नों को देखा जो छत्तीसगढ़ के संभाग परिचय से संबंधित थे, अलग-अलग आयाम के प्रश्न थे, कुछ ऐतिहासिक परिप्रेक्ष्य से थे, कुछ भौगोलिक परिप्रेक्ष्य से, कुछ लोक कला संस्कृति से भी थे। ठीक है, तो ये जो क्वेश्चन थे, मैंने इसमें अलग-अलग प्रकार के क्वेश्चंस कराए, कुछ फैक्चुअल कराए, कुछ आपको स्टेटमेंट वाले कराए, कुछ मैच द फॉलोइंग्स कराए, ताकि आपको अलग-अलग प्रकार के क्वेश्चंस को सॉल्व करने का एक इंसाइट जो है वो बेसिकली मिल सके। तो I hope इस वीडियो के माध्यम से आप समझ गए होंगे कि क्वेश्चंस को आपको अप्रोच कैसे करना है, आपको अपनी समझ को कैसे रखना है वाइल सॉल्विंग दी क्वेश्चंस। ठीक है, तो इस वीडियो को यहीं पर एंड कर देते हैं। अगला जो वीडियो है उसमें बेसिकली मैं छत्तीसगढ़ की ज्योग्राफी सेक्शन से कुछ प्रश्नों को लेकर आऊंगा, जिसको हम अपने अगली वीडियो में डील करेंगे। ठीक है, चलिए तो इस वीडियो को रखते हैं यहीं तक और आप सभी से मुलाकात होगी मेरे आने वाले वीडियोस में। तब तक के लिए thank you and take care.